राधे राधे। मैं Acharya himanshu upmanyu आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं Capital TV के विशेष कार्यक्रम कालचक्र में, जहां आप सभी दर्शक मुझसे जुड़ते हैं और जानते हैं अपने आने वाले दिन में घटने वाली घटनाओं के विषय में। क्या कहते हैं किसके सितारे, किसके लिए क्या समस्याएं हैं और उनके क्या समाधान, या फिर किसके लिए आज के दिन में सफलता है। साथ ही क्या है आज के दिन में सनातन धर्म से जुड़ा हुआ विशेष महत्व। तो आइए आरंभ करते हैं। आज 9 मई सन 2023 दिन है मंगलवार का, ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है जो कि पांच बजकर चौदह मिनट सायंकाल तक रहेगी। मूल नक्षत्र सात बजे तक सायंकाल तक रहने वाला है। बात करें राहु काल की तो आज के दिन का राहु काल तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक होगा और गुलिक काल नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक रहने वाला है। बात अभिजीत मुहूर्त की तो ग्यारह उनतालीस से बारह बजकर बत्तीस मिनट तक आज के दिन का अभिजीत मुहूर्त रहने वाला है। अब बात करते हैं आज खास क्या है, तो आज है ज्येष्ठ माह के मंगलवार। ज्येष्ठ माह के मंगलवार के लिए जैसा कि मैं पहला मंगलवार है, मैं आपको बता दूं कि इसे बड़ा मंगलवार भी कहा जाता है। लखनऊ इत्यादि में इस समय पर बहुत भंडारे होते हैं। प्याऊ की व्यवस्थाएं करनी चाहिए लोगों को। हमारा सनातन धर्म जीने की एक विधा सिखाता है, मैं बार बार कहता हूं, सीखिए। ये समय वही है कि जब हमारे यहाँ प्याऊ की व्यवस्था ज्येष्ठ के माह में कहा गया है कि निर्जला एकादशी उस दिन जो है घड़े बाट मटके जो है कन्याओं को बांटे जाते हैं जल से भर करके, बेना बांटा जाता है, पंखा जो होता है दान किया जाता है। तो सनातन धर्म जीने की एक विधा है। उन लोगों से कहता है जिनके पास है वो उन लोगों को दे जिनके पास नहीं है। तो आइए आरंभ करते हैं हमारे आज के राशिफल को। आज के दिन मेष राशि के जातकों के लिए स्थितियां बहुत बिगड़ती हुई दिखाई देती हैं, क्योंकि शारीरिक स्थितियां उनकी बिगड़ चुकी हैं और ऐसी बिगड़ने वाली हैं कि बुरी परिस्थिति आज के दिन उनके साथ हो सकती है और दुर्गति हो सकती है उनके शरीर की। जो बुरी से बुरी परिस्थिति हो सकती है ना स्वास्थ्य को लेकर, उसकी कल्पना आज के दिन आप करिए, क्योंकि फंसने वाले तो आप इस समस्या में आज बहुत ज्यादा हैं। अगली राशि हमारी जो है वृषभ राशि, उनकी बात करें अगर तो वृषभ राशि के जातकों को आज के दिन पैसा रुपया मिलता हुआ दिखता है और जो भी काम करने जाएंगे वो काम भी अच्छे से पूरा होगा। बस उतावलापन अगर आपके अंदर आया तो ये मानकर चलिए कि किसी दुर्घटना में आज के दिन आप फंस सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी राशि के जातकों के लिए समस्याएं बढ़ सकती हैं, अन्यथा दिन बड़ा खुशी से और जो है लाभ के साथ बीतेगा। अगली राशि हमारी जो है मिथुन राशि, उनकी बात कर लेते हैं।
मिथुन राशि के हमारे जो जातक हैं, आज के दिन फंसते हुए दिखाई देते हैं किसी पैसे के काम में। पैसे का नुकसान आज के दिन आपको रोक सकता है, जिसके कारण मन उदास हो जाएगा। पर सिर्फ पैसे की वजह से काम रुका है, आज नहीं तो कल पैसा आएगा, आपका काम पूरा हो जाएगा। तो थोड़ा सा स्थिर हो जाइए और अपने आसपास के लोगों के साथ जो खुश हैं उनके साथ खुश रहने का प्रयास कीजिए। अब अगली राशि हमारी जो है कर्क राशि, उनकी बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज के दिन समस्याएं बहुत सारी सुलझती हुई दिखाई देती हैं, पर समस्या एक है, आपके अपने। आज के दिन आपके अपने ही आपके कष्ट का कारण बनने वाले। कष्ट मिलेगा, दुख मिलेगा, धोखा नहीं देंगे, पर जो है कष्ट जरूर देंगे, तकलीफें आपके लिए बढ़ा देंगे, जानबूझकर करेंगे या अनजाने में, पर तकलीफें बढ़ने वाली हैं। अगली राशि हमारी जो है सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन हर प्रकार से बढ़िया रहने वाला है, सिर्फ एक प्रकार को छोड़कर। वो एक प्रकार हर हर बार की भांति उनकी शारीरिक स्थिति है। क्रोध के कारण ब्लड प्रेशर जो है ऊपर नीचे हो सकता है आपकी राशि के जातकों का, तो सिंह राशि के जातकों को क्रोध से बचना चाहिए और साथ ही अपने धन लाभ और जो है व्यापार की ओर ध्यान देना चाहिए, जिससे आपके जीवन का लाभ बढ़ सके और आपका और आपके परिवार का भविष्य सुरक्षित हो सके। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कन्या राशि के जातकों की। तो कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन है थोड़ा सा मतलब जो है समस्याओं से भरा हुआ, क्योंकि एक तो आपकी जो है दुश्मनी लोगों से आज के दिन बढ़ती हुई दिखती है, ऊपर से जो है डर भी बढ़ता हुआ दिखता है, क्योंकि आपके जो लोग आपके दुश्मन होने वाले हैं ना आज के दिन नए, वो आपको हराने के लिए बहुत सारे प्रयास करने वाले हैं, जिसके कारण से आर्थिक और व्यापारिक दोनों ही तौरों पर आज के दिन आपको परेशानी का सामना करना होगा। अगली राशि हमारी जो है तुला राशि, उनकी बात कर लें अगर, तो तुला राशि के जातकों को आज के दिन नुकसान का सामना करना होगा। सम्मान मिलेगा भी और सम्मान जाएगा भी, तो अपनी जो है कहा जाता है ना, वो अपने सामान की जो है सवारी स्वयं जिम्मेदार होती है, तो ये व्यवस्था आपको रखनी होगी कि अपना सम्मान जो है वो आप स्वयं चिंता करें उसकी, किसी और पर ना थोपें। कुछ रोग और जो है डर भी आज के दिन आपको परेशान करेंगे, सम्मान आपका बढ़ेगा, बस आप ध्यान रखें किसी नुकसान के कारण घटे ना। अगली राशि जो हमारी है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातक जो हैं आज के दिन महसूस करेंगे एकांत की ओर खिंचाव, मन जो है दुनिया को, भीड़ को छोड़कर जाने का करने वाला है। इसका कारण क्या है? दो है। एक तो पैसा आज के दिन थोड़ा सा नुकसान हो सकता है और दूसरा कारण है समस्याएं शरीर की। जब शरीर सुखी नहीं होता है, मन सुखी नहीं होता है, पैसा नहीं होता है, तो फिर दुनिया जो है बेकार ही लगती है। अगली राशि हमारी जो है धनुराशि, उनकी बात कर लेते हैं। तो धनुराशि के जातकों का आज के दिन मामला जो है बहुत टाइट है, बहुत माहौल टाइट है। आज के दिन जो चाहेंगे सो हो जाएगा। आज के दिन उनका सम्मान जो है बढ़ने वाला है और साथ ही धन से जुड़ा हुआ लाभ भी आज के दिन उनको होने वाला है। इन सब का कारण है उनका भाग्य, क्योंकि उनकी संतान भी उनके प्रति कुछ अच्छे विचार रख रही है आज के दिन, तो निश्चित तौर पर चीजें ठीक होने वाली हैं। अगली राशि हमारी जो है मकर राशि, उसकी बात कर लेते हैं। मकर राशि के हमारे जो जातक हैं आज के दिन थोड़ी सी समस्याएं आपकी राशि के जातकों के साथ हैं। आज के दिन आपकी राशि के जातक शोक में, उदासी में, भावनाओं में बहकर कोई ऐसा निर्णय ले सकते हैं कि डर का माहौल जो है घर में बन जाएगा और धन का जो है नुकसान हो जाएगा। चीजें आपके लिए बहुत बेहतर जाती हुई तो नहीं दिखाई देती हैं। भावनाएं रखिए, लेकिन उन लोगों के प्रति जो आपके प्रति उत्तरदायी हैं। अगली राशि हमारी जो है कुंभ राशि, उसकी बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के हमारे जो जातक हैं, थोड़ा सा अधर्म और पाप की ओर आज के दिन झुकाव महसूस होगा। खुशियां रहेंगी घर में, और हो सकता है कि असमय जो है खुशियां जो है कम नहीं हो रही हैं, यही कारण हो शायद अधर्म की ओर जाने का, कि कहीं से खुशियां आ रही हों अधर्म के रास्ते से। पर ये ये मानकर चलिए कि अगर अधर्म के मार्ग से कुछ आया है तो वो स्थिर तो नहीं होगा, अस्थिर है। आने वाले समय में आपको इसका आभास हो जाएगा। अगली राशि हमारी जो है अंतिम राशि मीन के विषय में बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातक आज के दिन दर्द से थोड़ा सा डर सकते हैं, क्योंकि मीन वैसे भी मुलायम कोमल, कोई कांटा डाल दे उसमें फंस जाए बेचारी को दर्द कितना होता है। लेकिन काम आज के दिन आपके सभी बनेंगे, तो प्रयास यही करिए कि डर से बाहर निकलिए अपने इस दर्द के, कि ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा, वैसा हो जाएगा तो क्या होगा, इससे बाहर निकलिए, अपने काम को करिए। निश्चित तौर पर आज के दिन आप झंडे गाड़ देंगे अपने काम को करने में, और आप जो चाहेंगे वो पूरा हो जाएगा। तो ये था हमारा आज का राशिफल। आइए अब जानते हैं आज के महा उपाय को। तो आज के दिन का महा उपाय मेरा यही है कि संभव हो तो पूरी गर्मियों के लिए अपने घर के बाहर एक प्याऊ लगवा दीजिए। नहीं प्याऊ लगवा सकते हैं तो एक घड़ा लीजिए टोटी वाला, और कहीं ऐसी जगह पे घर में आसपास रख दीजिए जहां से लोग निकले तो उस घड़े से जो है पानी तो कम से कम पी सके। और इस ये था सबसे बड़ा उपाय। दूसरा उपाय, भगवान की आराधना करिए, हनुमान जी को जो है आज के दिन चने और गुड़ का भोग लगाइए, क्योंकि उनको भोग लगाएंगे तो निश्चित तौर पर प्रसाद ही बांटेंगे। वो प्रसाद बांटिए और लोगों को जल दीजिए, सारी समस्याएं सुलझ जाएंगी जीवन की। तो हम हमसे आप जुड़ना चाहते हैं, हमारे कार्यक्रम को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कल पुनः इसी समय मुलाकात होगी। राधे राधे।